आज हम बनाने लगे हैं जादूई रेसिपी जादूई रेसिपी बनाने के लिए हमें चाहिए चार अदद लिम्बू लेमन और आठ कप पानी सिर्फ दो इंग्रीजिन से बनेगा जादूई रेसिपी आए स्टार्ट करते हैं जादूई रेसिपी स्टारट करने के लिए पैले हम लेंगे डिश पैन, इसमें हम एड़ करेंगे आठ कप पानी, हमें जाहिए सिर्फ आठक पानी और चार अदद लिम्बू के छिलके अगर आप चार अदद लिम्बू से ज्यादा लिम्बू लेना चाहते हैं तो फिर आप पानी की मिकदार भी बढ़ा देंगे जैसे के चार लिम्बू के लिए आठ कप पानी तो इसी तरह अगर छे पांच लिम्बू लेते हैं तो पर लिम्बू एक लिम्बू के हसाब से दो कप पानी एड़ करते चाहिए अभी हमने चार लिम्बू लिये हैं और आठ कप पानी लिये है चार अदद लिम्बू को हम दो पीसे में करेंगे और फिर इसका पानी ने चोड़ के अलग कर देंगे हमें सिर्फ लिम्बू के छिलके चाहिए लिम्बू का जूस या पानी नहीं जाहिए इस तरह से आप लेमन लेके इसका लेमन चल्का और लेमन जूस अलग कर देंगे इस तरह से लेम्बू का रस और लेम्बू के चली के अलग अलग हो चोगे हैं इस तरह से आपने चले के यह हैं यह लिम्बू के सिर्फ छिलके जूस नहीं दूस आपको नहीं चाहिए जस छिलके जाहिए यह छिलके आप लेंगे जा SMS ठीट है और इसको आप पानी में एड़ करेंगे सिर्फ जो आठ कप पानी है उसमें आप यह चिलके एड़ कर देंगे और चिलकों को आप बॉयल होने के लिए रख देंगे यह जो आपने चिलके अलग किये हैं अभी इस पानी में आप अड़ कर देंगे अब इसको आप बॉयल होने के लिए रखेंगे अच्छी तरह से ये बॉयल हो जाए तकरीबन दस मिनट तक इसको मसलसल बॉयल करना है दस मिनट बाद इसको ठंडा करके गलास में निकालके सुबा शाम एक एक गलास पीना है जिससे आपका मुटापा पेट की चर्बी बिल्कुल खत्म हो जाएगा लेमन वाटर रेसिपी वाइल हो चुका है अब इसको हम ठांप के रख देंगे जब तक ये ठंडा निया हो ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाए फिर इसको हम ग्लास में निकालके सुब और शाम एक हफते तक पीते रहेंगे जिससे आपके फैट्स कुप्लीटली खत हो जाएंगे नियू येर की सेलिबरेशन में काफी सारे स्वीट्स एंड अनहल्दी डाइट आपने रखा होगा जिसकी वज़ेसे आपको फैट्स हुए होंगे ये लेमन का छिलका और पानी आपके लिए बहतरी हल तो अभी इसको हम रख देंगे ठंडा होने के लिए फिर लिए फ्रेंड्स लिंबू के छिलके का जो पानी है और ठंडा हो चुका है और ठंडा होने के बाद जो लमन के छिलके होते हैं बिलकुल नीचे बैट जाता है पानी के ऊपर नहीं होते हैं नीचे बैट जाता है अब इसको सर्फ करके ग्लास में डाल के आप पी सकते हैं ज वो भी थोड़ा कड़वा होगा, इनको आप कड़वी दवाई समझ की पेलिजिए, मतलब कड़वा हट परदाश्ट कीजिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा सेहत के लिए मुफीद है, अगर आपके बॉड़ी में कही पे भी एक्स्ट्रा रार जरूरी चर्बी है, तो वो चर्बी पिगल जाएगी, ये ट्रिंक मुसलसल एक हफ़ता पंद्रा दिन पीते रहेंगे, तो विजल्ट अच्छे मिलें। और फिर भी अगर आपसे बेरदाश ना हो तो आप शहत हनी या गुड़ का इस्तमाल कर सकते हैं। पुचीनी बिलकुल नहीं यूज़ ना ब्राउन शुगर ना वाइल शुगर बिलकुल यूज़ नहीं करना चाहिए। हनी और गुड़ भी यूज़ ना करें। करवा ही पिये तो आपको ज्यादा उच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपके जो टमी के फैट्स हैं एक्स्ट्रा फैट्स जर्बी पेट की जितनी भी गहर जरूरी है वो मुकमन खात्मा हो जाएगा एक हफ़ते के अंदर अंदर। सुबा शाम एक क्लास पिया करें। दौा में याद रखिए चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ। टेक कियर अलाफेज।